Welcome dear students, Engineering tech family के अंदर आप सभी का फिर से स्वागत है। मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा इस वीडियो में। आप काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स बहुत ही ज़्यादा परेशानी में है और उनको समझ में नहीं आ रहा कि जो डुप्लीकेट एप्लीकेशन फॉर्म फिलिंग का है वो क्यों रिजेक्ट किया जा रहा है, क्या कारण है उसके पीछे। तो सारी बातें मैं आपको बताऊंगा, एनटीए वालों ने ऐसा क्यों किया है और इसका कारण क्या है। और आपको सही में मायने में अगर मैं बताऊं तो ये सही है, उनका कोई गलत डिसीजन नहीं है, ठीक है। तो आपको सोचने की ज़रूरत है, तो आप वीडियो मेरी ध्यान से देखना और बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ उसको पॉइंट टू पॉइंट समझना। तो चलो शुरू करते हैं हमारी इस वीडियो को बिना किसी देरी से। इससे पहले अगर आपने मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। और लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगर आपके किसी तरीके कोई और भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, आने वाली वीडियोज़ के अंदर मैं उनको जरूर डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलो शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को। अब क्या कारण था मेरे को ये वीडियो बनाने का, इसमें काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स मेरे को कमेंट्स कर रहे हैं, बार बार कमेंट्स कर रहे हैं कि सर हमने क्या किया, न्यू रजिस्ट्रेशन कर दी, अब हम क्या करें। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ने मेरे को मेल भी कर रहे हैं, कमेंट्स भी कर रहे हैं और मैक्सिमम कमेंट्स यही आ रहे हैं कि सर हमने न्यू रजिस्ट्रेशन कर दिए तो अब हम क्या करें, ठीक है। तो अब आप कुछ भी नहीं कर सकते, आप अप्रैल वाला एग्ज़ाम वो नहीं दे सकते, साफ बात मैंने आपको बता दी है, ओके। और अब ये पूछ रहे हो सर मैंने एनटीए वालों से स्पेशल इसके लिए कांटेक्ट किया, मैंने उनको कांटेक्ट किया, मैंने उनको मेल भी किया, मैंने कॉल की, लेकिन कॉल उन्होंने उठाई नहीं। लेकिन जो उन्होंने मेल का रिप्लाई किया तो उसमें उन्होंने साफ साफ बता दिया जो एप्लीकेशन में लिखा हुआ है वही मान्य होगा। तो मतलब अगर आपने मल्टीपल फॉर्म रिजेक्ट फिल कर दिया है तो आपका फॉर्म वो क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। अब आपको बातें वो समझने की ज़रूरत है, मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ कि भी क्यों रिजेक्ट किया जा रहा है। अब इनका कारण है वो बिल्कुल सही है, कोई गलत कारण नहीं है इनका। सबसे पहली बात कि अगर आप फॉर एग्जांपल जिन स्टूडेंट्स ने जनवरी वाला एग्ज़ाम के लिए रजिस्ट्रेशन की है और वहाँ पे उसने एग्ज़ाम भी दिया है, अब एग्ज़ाम दिया है उसने, अब अगर अप्रैल वाला एग्ज़ाम के लिए वो स्टूडेंट न्यू रजिस्ट्रेशन करता है और फिर वो वहाँ पे भी एग्ज़ाम देता है, ठीक है। अब ये तो चलो बात है ठीक है, अभी वहाँ पे अप्रैल वाले एग्ज़ाम के लिए हमने न्यू रजिस्ट्रेशन करके हमने एग्ज़ाम दे दिया। अब बात समझने की ये है कि अगर यहाँ पे जनवरी वाले एग्ज़ाम के लिए आपका एप्लीकेशन नंबर अलग होगा, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर अलग होगा, आपका एडमिट कार्ड वगैरह जो भी होगा वो सब कुछ अलग होगा, ठीक है। और वहीं पे अगर अप्रैल वाले एग्ज़ाम के लिए अगर आप न्यू रजिस्ट्रेशन करते हो तो न्यू एप्लीकेशन नंबर होगा, न्यू रजिस्ट्रेशन होगा और न्यू ही आपका एडमिट कार्ड आएगा, मतलब आपको मैच नहीं होगा, ठीक है।
और ऐसा होता है, फॉर एग्जांपल अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होता है तो ऐसा मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर ऐसा होता है, ठीक है, तो अब आप ही मुझे बताइए कि आप दोनों के जो जनवरी और अप्रैल के मार्क्स है उनको कैसे कंपेयर किया जाएगा, क्योंकि अब आपको कंपेयर तो कर ही नहीं पाएंगे वो, क्योंकि आपके यहाँ पे जनवरी वाले एग्जाम में तो आप अलग कैंडिडेट हो और अप्रैल वाले एग्जाम के लिए आप अलग कैंडिडेट हो, ठीक है। अब आप ये बात समझिए तो मैं आपको फिर से बताता हूँ कि अगर जिस स्टूडेंट्स ने जनवरी वाले एग्ज़ाम के लिए रजिस्ट्रेशन की और फिर अगर वो अप्रैल वाले एग्ज़ाम के लिए रजिस्ट्रेशन करता है, न्यू रजिस्ट्रेशन करता है, ठीक है, अब वो एनटीए वालों ने कहा था कि आपके जनवरी और अप्रैल के मार्क्स से उनको दोनों में से जो बेस्ट होगा वो कैलकुलेट करके आपको बताए जाएंगे। अब जिन स्टूडेंट्स ने जनवरी और न्यू अप्रैल के लिए दोनों के लिए नई रजिस्ट्रेशन कर दिया तो उनके मार्क्स वो कंपेयर नहीं कर पाएंगे, इसलिए उन्होंने ये कहा कि अगर आप जनवरी वाले एग्ज़ाम के लिए अगर फॉर्म फिल करते हैं तो आपको अप्रैल वाले एग्ज़ाम के लिए फॉर्म है वो दोबारा से फिल करने की ज़रूरत नहीं है, आपको वहीं से लॉगिन करके अपनी डिटेल से उनको एंटर करना है। तो ये कारण था। अब अगर आप अप्रैल के लिए न्यू रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं तो अगर अप्रैल के आप एग्ज़ाम देते हैं तो उनको पता है अभी यही स्टूडेंट्स था, इसने जनवरी वाला एग्ज़ाम भी दिया था, अब ये अप्रैल वाला एग्ज़ाम दे रहा है और यहाँ पे क्या कर रहा है वो, उसकी जो रजिस्ट्रेशन और एप्लीकेशन नंबर तो वो आपका सेम रहने वाला है। तो उससे क्या होगा, उनको ये समझ में आ जाएगा और आपका रोल नंबर भी वो भी सेम रहेगा, ठीक है। तो क्या रहेगा, इससे उनको ये नहीं होगा, उनको पता चलेगा भी हाँ इस स्टूडेंट्स ने जनवरी वाला एग्ज़ाम भी दिया और अप्रैल वाला एग्ज़ाम भी दिया है और आपके वहाँ पे फिर मार्क्स है वो कंपेयर किए जाएंगे। तो ये कारण था। अब अब जिन स्टूडेंट्स ने मान के चलिए जनवरी वाला एग्ज़ाम है वो नहीं दिया, ठीक है, जनवरी वाला एग्ज़ाम नहीं दिया, वो अप्रैल वाला एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो उनके लिए तो कोई दिक्कत है ही नहीं, उनके लिए तो न्यू रजिस्ट्रेशन उनको करनी ही पड़ेगी और उनका एग्ज़ाम है वो डायरेक्ट हो जाएगा और उसी के जितने मार्क्स उसके आएंगे उसके हिसाब से उनकी रैंक बन जाएगी। ऐसा कुछ नहीं है कि उनका जनवरी के वाले एग्ज़ाम से कोई भी इफेक्ट पड़ेगा। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि अगर हमने जनवरी वाला एग्ज़ाम नहीं दिया तो क्या उससे हमारा अप्रैल वाले एग्ज़ाम पे इफेक्ट पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। ऐसा कोई इफेक्ट आपको पड़ने वाला नहीं है। लेकिन मैं आपको एक बात और बताता हूँ, जहाँ एनटीए वालों की एक नोटिफिकेशन थी, ट्वीट्स भी था, वहाँ पे उन्होंने बताया था अगर आप किसी स्टूडेंट्स ने जनवरी वाले एग्ज़ाम के अंदर और उसने एग्ज़ाम दिया है तो उसको अप्रैल वाला एग्ज़ाम देना चाहिए, क्योंकि मैं आपको यहाँ पे कारण बताता हूँ इसका कारण क्या है। अब जिस स्टूडेंट्स ने जनवरी वाले एग्ज़ाम में फॉर एग्जांपल उस स्टूडेंट्स की रैंक हम मान लेते हैं कि उस स्टूडेंट्स की रैंक कितनी आ गई, 500। अब उसके नीचे जो स्टूडेंट्स है कितने, वो कितने स्टूडेंट्स से वो थोड़ा पीछे है, 500 स्टूडेंट्स से वो पीछे है। अब अप्रैल वाले एग्ज़ाम में किसी स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दिया और उस स्टूडेंट्स ने क्या किया, अप्रैल वाले एग्ज़ाम नहीं दिया। अब अप्रैल वाले एग्ज़ाम में फिर से सब कैलकुलेशन होगा और फिर से मैंने आपको पहले बताया भी था जो आपके मार्क्स कैलकुलेट होने वाले हैं वो किसके होंगे, आपके रो के बेस पे होंगे। तो उसी रो के बेस में आपका क्या होगा, यहाँ पे की, की और किसी स्टूडेंट्स की 500 रैंक आ गई। अब क्या क्या, पहले तो आप तो थे 499 स्टूडेंट्स से पीछे थे, लेकिन अब क्या हो जाएंगे आप, अब ये 500 और ऐड हो जाएंगे और आप कितने हो जाएंगे, 999 स्टूडेंट्स से पीछे हो जाएंगे आप।
तो आपको यही पे बेस है कि आप अप्रैल वाला एग्ज़ाम देना चाहते हैं या फिर नहीं देना चाहते। देखिए इससे फ़ायदा होगा, आपको फिर से मौका मिल जाएगा अभी इन स्टूडेंट से, 500 स्टूडेंट से फिर से ऊपर उठने का। क्या पता इनसे भी अच्छी रैंक आ जाए और आप कहाँ 200 रैंक पे या फिर आपकी टॉप वन रैंक पे भी आप पहुँच सकते हो। ठीक है, ये आप पे बेस्ड है, लेकिन आपको अप्रैल वाला एग्ज़ाम है वो देना चाहिए। और जो हमारे मैंने पहले आपको बात बताई है न्यू रजिस्ट्रेशन और ओल्ड रजिस्ट्रेशन से क्या कारण था जो आपके एनटीए वालों ने फॉर्म है वो रिजेक्ट किए। फिर से आपको एक बार और बता देता हूँ, अगर जनवरी वाला एग्ज़ाम अगर आप नहीं अगर दिया है आपने तो अप्रैल वाले एग्ज़ाम के लिए आप registration new registration please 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 मत कीजिए। वहीं से लॉगिन कीजिए जनवरी वाले एग्ज़ाम के एप्लीकेशन नंबर से और अपनी डेट ऑफ बर्थ से या फिर पासवर्ड से, और उसके अंदर अपने जो सेंटर है वो सिलेक्ट कीजिए और आपका रजिस्ट्रेशन वो फिल हो जाएगी। और उसके अंदर कोई भी डिटेल्स है आप उन्हें चेंज नहीं कर सकते, ये एनटीए वालों ने कहा हुआ है। और जो अप्रैल वाले एग्ज़ाम के लिए वो अपनी न्यू रजिस्ट्रेशन वो कर सकते हैं जो फर्स्ट बार दे रहे हैं अप्रैल वाला एग्ज़ाम। और ऐसा कुछ मत करना कि आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाए। और जिन स्टूडेंट्स ने अगर ऐसा कर दिया है तो प्लीज़ उनके लिए सॉरी, उनके लिए कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। एनटीए वालों को मैंने कांटेक्ट भी किया, उन्होंने बता भी दिया कि आपको कुछ भी नहीं कर सकते, जो एप्लीकेशन फॉर्म में है वो है। और आपने रीज़न भी समझ लिया होगा, आई होप मैंने जैसे आपको समझाया है, आपने रीज़न समझ लिया होगा कि किस कारण आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट किया जाएगा। आप भी सोच के देखिए, अगर जिस स्टूडेंट्स के अप्रैल और जनवरी वाले एग्ज़ाम अगर दोनों चीज़ें अलग है तो वो कैसे कंपेयर करेंगे भी, स्टूडेंट्स को सेम कैसे करेंगे। तो इसलिए उन्होंने ये कारण, ये फिर ये रीज़न, ये इन्होंने ऑप्शन है वो ऑब्जेक्शन उठाया है। तो आई होप आप सभी को सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आई होगी। फिर भी अगर नहीं आई है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आई होप आप सभी को इसी तरीके को नोटिफिकेशन चाहिए तो प्लीज़ आप मुझे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। Thank you, keep learning and keep watching my channel.